Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक की education free of cost quality के साथ प्रोवाइड कराई जाती है। इतना ही नहीं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं स्टेट बोर्ड तो वो भी आप पढ़ सकते हैं Magnet Brains हिंदी पर, जहां पर आपको MP board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board सब पढ़ाया जाएगा। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए, बुक्स चाहिए तो ई बुक्स, E-Notes भी ले सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे दी गई है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास में हम Chapter number 8 class 4 का स्टार्ट करने वाले हैं। अब ये Chapter नंबर 8 का क्या नाम है? Chapter नंबर 8 का नाम है reaching grandmother's house. Reaching grandmother's house. But कौन पहुंचा ग्रैंड मदर के घर? आप। हम भी जाते हैं, गर्मियों की छुट्टियां लगती हैं तब हम अपनी नानी के घर, दादी के घर मिलने जाते हैं कि नहीं जाते हैं? बिल्कुल जाते हैं। पर इस चैप्टर में कौन पहुंचा है? तो जिसने बता दिया वो यानी कि बहुत अच्छे से मेरे साथ environmental studies पढ़ रहा है। तो जी हाँ, जो लोग बोल रहे हैं ओमना जो है वो पहुंच चुकी है अपनी ग्रैंड मदर के घर, वो बिल्कुल सही बोल रहे हैं, क्योंकि ये थर्ड चैप्टर है जो हम कंटिन्यू कर रहे हैं Chapter नंबर 6 के साथ। यानी Chapter नंबर 6 में हमने ओमना की जर्नी स्टार्ट की थी, Chapter नंबर 7 में हमने फ्रॉम द विंडो यानी उसकी जर्नी को देखा, and finally she reach the destination in this chapter, जहां वो पहुंचना चाह रही थी। कहाँ जाना चाह रही थी वो? अपनी दादी नानी के घर, ग्रैंड मदर के घर, वहां वो पहुंचने वाली है इसी चैप्टर में। ठीक है, तो ये चैप्टर भी उसी के कंटिन्यूएशन में है, हम वही स्टोरी को आगे कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, हमने लास्ट चैप्टर में यही पढ़ा था कि वो ऑलमोस्ट पहुंच गई थी, और उसमें मैंने आपको बताया भी था कि कुछ रिलेशंस भी बता रही थी और कोट्याम जगह था जहाँ पे वो पहुंच गई थी, राइट। अब हम आगे इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। आज बिल्कुल फ्रेश फ्रेश स्टार्ट करने वाले हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो हमारा है explanation. Explanation यानी हम स्टोरी पढ़ेंगे जो कि पेज नंबर 60 से 62 तक दी हुई है। ऑल राइट स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। मेरा नाम है खुशी, पढ़ाती हूँ आपको क्लास 1 टू 5 evs यानी कि environmental studies. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आई होप कि आप लोगों ने अपनी बुक्स जो है ओपन कर ली है। बुक्स ओपन करके पेज नंबर 60 ओपन कर लिया होगा and this page will be open in front of you. So timing क्या है? The timing is seventeenth May 11:30 night.
ठीक है, सो क्या लिखा है, फटाफट से पेंसिल्स निकाल लें और मेरे साथ साथ रीडिंग स्टार्ट करें। After a long train journey we reach Kottayam in the night. So उसने बताया कि हम बहुत लंबी ट्रेन की जर्नी, कितनी डे टाइम की थी, टू डेज की जर्नी थी ओमना की, कितने टाइम की थी, दो दिन लगे और दो दिन उनने आराम से ट्रेन में जर्नी बिताई और हमें नई नई चीज़ें बताई, अलग अलग स्टेट्स क्रॉस किए, हमने वो स्टेट्स भी डिस्कस किए थे कि उसने बहुत सारे स्टेट्स क्रॉस करके वो पहुंची कहाँ, कोट्टायम। कोट्टायम पहुंचने के बाद उसने बोला कि मैं कोट्टायम पहुंच चुकी हूँ नाइट में, रात में ही। Valiyamma's house was not far from the station and we had to take two auto rickshaws to get there. वलियामास कौन होती हैं स्टूडेंट्स? मैंने लास्ट क्लास में पूछा था कि मैं ये बताऊंगी, पर आपको ये देखना है, सोचना है कि वलियामास किस रिलेशन को बोलते हैं। तो वलियामास यानी कि कहाँ लिखूं, यहाँ पे ही एरो करके लिख देती हूँ। वलियामास होती हैं योर मदर्स सिस्टर, मम्मा की बहन, मदर्स सिस्टर, ठीक है, जिसे हम लोग यूजुअली लोग मासी कहते हैं, बट मलयालम में वलियम्मास कहते हैं, ठीक है। वलियम्मा, वलियम्मा जो है उनके घर पर, वलियम्मा, वलियम्मास नहीं वलियम्मा, तो वलियम्मा जो है उनके घर पर हम पहुंच चुके थे क्योंकि वो ज़्यादा दूर नहीं था, तो उनने क्या लिया, उनने दो ऑटो रिक्शा करे और वो वहाँ पे पहुंच गए, ठीक है। But then I was very sleepy and did not even wait to eat anything. Omna ने क्या बोला, बहुत भूख लगी थी, हम किसी भी जर्नी से जाते हैं घर पहुंचते हैं तो भूख लगती है और थक भी बहुत जाते हैं, तो उसने यही बोला कि मुझे स्लीपी यानी नींद सी आ रही थी और भूख भी लग रही थी। I took a bath and slept. उसने क्या बोला, उस मैंने नहाया और मैं सो गई, ठीक है। I thought I had just fallen asleep when Amma's woke me up again. और फिर मम्मा ने ऐसा लगा मुझे अभी तो मैं सोई थी और मम्मा ने मुझे फिर से उठा दिया। तो फिर क्यों उठा दिया, चलो देखते हैं next. We got ready, took our luggage and went to the bus stand. अब उन्हें वापस से पूरा सामान बांधना है और कहाँ जाना है, बस स्टैंड जाना है। सो ट्रेन की जर्नी के बाद कौन सी जर्नी स्टार्ट हुई, बस की जर्नी। ओके, सो ओमना और ओमना के साथ अब और कौन कौन है, ओमना के पापा तो हैं, अप्पा है, अम्मा है, ओमना की बहन है और और अब ओमना के साथ वल्ली अम्मा की भी फैमिली है और वो लोग भी साथ में जा रहे हैं। Valli Amma's family also came with us. We are ten people. अब कितने लोग हो गए? वो टेन पीपल हैं। And had a lot of luggage too. और बहुत सारा लगेज भी है। You know what is the meaning of luggage? बहुत सारा सामान जो हम ट्रेन में बड़े बड़े बैग्स लेके जाते हैं, that's called luggage. Okay, next is the bus conductor came and Appa bought tickets for all of us. फिर वहाँ पे बस में कौन होता है? बस कंडक्टर होता है, एक बस के ड्राइवर होता है। तो बस कंडक्टर जो होता है वो सबसे क्या करता है? टिकट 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 करता है ना। तो वो टिकट लेने आया, टिकट लेने नहीं हमें देने आया, हमने उससे टिकट ली, ठीक है। और किसने ली? अप्पा ने, यानी ओमना के पापा ने सबके लिए टिकट ले ली। We manage to get seats, हमने फिर अपनी अपनी सीट्स ली। As it went along the bus got very crowded. और जैसे ही बस चली, as it went along the bus got very crowded. Crowded means, crowded का क्या मतलब होता है बच्चों? क्राउडेड मीन्स भीड़। तो बहुत ज़्यादा भीड़ होने लगी बस में। People were sharing the seats. फिर लोगों ने अपने अपने सीट्स को लोगों के साथ क्या किया? शेयर करना। तो शेयर करने का सोचा, क्यों करना चाहिए शेयर? अगर कोई खड़ा है और आप उसको थोड़ी सी जगह दे सकते हो बैठने की, तो कोई दिक्कत है क्या? नहीं। तो लोगों ने अपनी अपनी सीट्स थोड़ी थोड़ी शेयर करी। We also had to share our seats. उसने क्या बताया? हमें भी अपनी सीट्स को शेयर करना पड़ा। नेक्स्ट क्या है? आगे लिखा है after a long ride. Ride क्यों? राइड यानी किसी भी गाड़ी में हम बैठ के जब घूमते हैं, दैट्स कॉल्ड राइड। तो इसलिए उसने बोला जब बहुत लंबी राइड के बाद bus reach the last stop, bus एकदम भुस करके रुकी कहाँ पे? लास्ट स्टॉप पे, यानी फाइनली जो जहाँ रुकना था वहाँ पे वो रुक गई है। अब बस उससे आगे तो जाएगी नहीं। Then I was happy to get off. अब इतनी भीड़ वाली जगह से जब हम बैठे होते हैं तो ऐसा लगता है ना उतर के आ बड़ा मज़ा आया, अच्छा लगा। तो वैसे ही जैसे ही ओमना बस से उतरी तो उसने उसको बड़ा ही अच्छा लगा। My legs were stiff. My legs, उसने बताया मेरे पैर जो है वो एकदम स्टिफ हो चुके, हार्ड हो जाते हैं ना, आप एक जैसे बैठे रहते हो तो वो एकदम खुलते नहीं हैं। So she I could hardly stand. उसने भी बोला कि मैं खड़ी ही नहीं हो पा रही थी, इतने मेरे पैर स्टिफ हो गए थे। Then I thought that we had finally reached the Ammoma's village. अब ना who is Ammoma's? Ammu अम्मा कौन होती हैं? अम्मू अम्मा होती हैं your grandmother को कहते हैं ग्रैंड मदर, जिनको आप नानी या दादी कहते हो, है ना, वो होती है अम्मम्मा, यानी कि नानी, स्पेसिफिकली बोलूँ तो नानी, ठीक है। तो उससे क्या लगा कि हम नानी के गांव पहुंच चुके हैं, बट नो, फिर क्या लिखा है, बट नो, अभी भी हम नहीं पहुंचे थे। Our travel had not ended yet, हमारा जो अभी ट्रैवलिंग थी वो अभी भी ख़त्म नहीं हुई है। ट्रेन से बस अब कहाँ पहुँचेंगे देखते हैं। ट्रेन से हम बस से ट्रेन में गए, फिर हमने कहाँ गए, फिर हम बस में गए, और अब कहाँ जाने वाले हैं देखते हैं। The bus had dropped us by the water side. बस ने कहा एक नदी किनारे हमको छोड़ दिया था। Look, Amma pointed across the water. That is where we have to go. तो अम्मा ने वाटर के उस पार हाथ दिखा के बोला कि वहां हमें जाना है। So but how we will get there? I wondered. But मैंने सोचा कि इतने सारे पानी में कैसे जाना है। अम्मा ने कहा तो कि हमें वहां जाना है, पर कैसे जाना है? तो अब हम क्या यूज करेंगे स्टूडेंट्स? अगर हमको पानी से जाना है तो फटाफट से बताओ क्या यूज करेंगे? Yes, those who are saying boats are saying very correct. तो अब हम यूज करेंगे बोट्स का, right? Now just then I saw a boat coming. और फिर मैंने देखा कि देखो एक बोट आ रही है। There is the ferry. उस बोट को क्या बोलते हैं? उस बोट का नाम है फेरी। अम्मा सेड, अम्मा ने बताया कि ये जो आ रही है इसको हम फेरी कहते हैं। Immediately a big crowd of people started getting off. School children, men, women, all with their own packets and luggage. और जैसे ही देखा तो क्या देखा कि बहुत सारे लोग उसमें से उतरने लगे। क्या थे? छोटे-छोटे बच्चे थे जो स्कूल जाते हैं। सोचो आप स्कूल कैसे जाते हो? आप जाते हो बसेस से, पापा ड्रॉप कर देते हैं, मम्मा ड्रॉप कर देती है, राइट? वैन्स आ जाती है लेने। बट वहाँ के बच्चे बोट में बैठ के, जिसे फेरी कहते हैं, उसमें बैठ के स्कूल जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि उनके रास्ते में क्या पड़ता है? बड़ी सी नदी पड़ती है, बड़े सा तालाब पड़ता है। अब वो तालाब में तैर के तो स्कूल जा नहीं सकते, तो how they go? They will go by the ferry. ऐसे कुछ याद आया? You have learn something in chapter number 1, right? वहां पे भी लोग बोट से जाते हैं स्कूल जहाँ पानी भरा होता है। So similarly you can also studied here also कि स्कूल चिल्ड्रन भी थे उस बोट में। Then Amma explained that the ferry was used by people to cross the water and reach the other side. फिर अम्मा ने बताया क्योंकि बीच में तालाब पड़ता है तो लोगों को इस पार से इस पार आने के लिए बोट से आना पड़ता है, जिससे वो उस रिवर को क्रॉस कर सकें। ठीक है।
Now what next? As soon as the ferry got empty, जैसे ही फेरी खाली हुई तो अब लोग और बैठेंगे। The big rush started from our side. अब हमारे साइड बहुत सारी भीड़ खड़ी थी तो वो लोग फेरी में बैठने लगी। जैसे ही फेरी खाली हुई तो बाकी लोग जो वेट कर रहे थे फेरी का वो उसमें बैठने लगे। Everyone had to pay the fare before getting on. सबको फेयर पे करना पड़ेगा। Fare means charges for boat. हम जैसे मान लो हमने ट्रेन में बैठा तो ट्रेन का टिकट लिया, हम बस में बैठे तो बस का टिकट लिया, जैसे ही हम फेरी बोट में बैठेंगे तो हमें उसके लिए भी पैसे देने पड़ेंगे। Very soon the ferry was full. और जल्दी से सब बैठे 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 तो फेरी जो है वो फुल हो गई, यानी सभी लोग आके बैठ गए तो फेरी जो थी वो पूरी तरह से भर गई। It started off again and then ferry क्या हुई, चलना स्टार्ट हुई पानी के अंदर। और फिर क्या हुआ, फिर I manage to get a place to stand along the railing. हमें कितना मजा आता है ना कि रेलिंग के पास खड़े हो जाओ और देखो नीचे पानी में क्या क्या हो रहा है। तो वैसे ही ओमना ने कैसे तैसे गई और रेलिंग के पास जाके खड़ी हो गई और देखने लगी कि पानी में क्या हो रहा है। What she saw, I saw the rippling of the still water. जैसे ही बोट चलनी स्टार्ट हुई तो कैसे आने लगती है, पानी में लहरें आने लगती हैं। क्या आने लगती हैं स्टूडेंट्स, लहरें आने लगती हैं। सो, जैसे ही पानी में बोट चलनी स्टार्ट हुई तो वहां पे लहरें आने लगी। As the ferry moved, it was moving smoothly on the water. पानी में वो डुकुर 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 बहुत स्मूथली चल रही थी। There were rows of coconut trees on the banks of the river. ओमना ने क्या बताया कि हर एक कोने पे, कोने कोने पर क्या लगे हुए थे, कोकोनट ट्रीज लगे हुए थे। कोकोनट ट्रीज हमने बनाना सीखा था ना चैप्टर नंबर सेवन में, वही कोकोनट ट्रीज उसको वहां पे पानी नदी किनारे कोने कोने पे लगे हुए दिख रहे थे, लाइन से कोकोनट ट्रीज लगे हुए थे। As we moved swiftly I could see people. Swiftly मतलब तेजी से। हम जब तेजी से चलने लगे पानी में तो हमने क्या क्या लोगों को देखा, लोग देखे मैंने फिशिंग करते हुए, फिश पकड़ते हुए, वॉशिंग करते हुए यानी कपड़े धोते हुए, बाथिंग करते हुए यानी नहाते हुए, and working along the banks और, और भी बहुत सारे काम करते हुए से लोग दिखने लगे। स्विफ्टली का मतलब क्या होता है, स्विफ्टली का मतलब होता है तेजी से।
ठीक है, स्विफ्टली मतलब तेजी से, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, नेक्स्ट क्या है? Just before the sun disappeared into the water, the ferry reached the island and stopped. जैसी सन डिसअपियर होना यानी जैसी शाम होने से के पहले क्या हुआ, हमारी फेरी जो है वो आइलैंड पे पहुंच गई, यानी दूसरी पार पहुंच गई। It was time to, it was time for us to get off. अब हमें उतरना था। At last we reach Amoma's place. और फाइनली, अब तो फाइनली हम अमोमा के घर पहुंच गए। What a long and interesting journey it has been. फिर उसने बताया कि बहुत इंटरेस्टिंग थी और लिटरली में हमने तीन चैप्टर पढ़े और ये जर्नी बहुत इंटरेस्टिंग थी। क्या-क्या चीज़ें पढ़ी बच्चों, एक बार फटाफट से हम रिकैप करते हैं। हमने शुरू में जर्नी क्या पढ़ी थी, ओमना जो है अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ कहाँ जाने के लिए बहुत एक्साइटेड थी, इसी जर्नी पे जाने के लिए बहुत एक्साइटेड थी। बट एट द एंड क्या हो गया, बेचारी जो ओमना की फ्रेंड थी उसका पैर फ्रैक्चर हो गया और पैर में चोट आने के कारण बेचारी उसकी फ्रेंड जा ही नहीं पाई। दोनों बहुत अपसेट हुए, पर अपसेट होने के बाद उसकी फ्रेंड की मम्मा ने कहा कि तुम लोग एक चीज़ कर सकते हो कि ओमना जब तुम घूमने जाओ तो तुम डायरी लिखना, जब तुम हर एक चीज़ डायरी में लिखोगी तो जब वो तुम अपनी दोस्त को दोगी पढ़ने के लिए उसे लगेगा जैसे वो भी उसी जर्नी पे गई हो। दोनों को आइडिया बड़ा ही अच्छा लगा और ओमना ने अपनी जर्नी स्टार्ट होते ही डायरी लिखना शुरू करी। जैसे ही शुरू करी तो ओमना ने अपनी डायरी में हर एक डिटेल बताई, कब वो स्टेशन पे बैठी, क्या-क्या चीज़ें उसने स्टेशन पे देखी, कैसे उसकी जर्नी स्टार्ट हुई, ट्रेन में कौन-कौन था, कौन उससे वहाँ पे टिकट चेक करने आया यानी कि टीसी वो चेक करने आया, वो कैसा दिखता था, ये सारी चीज़ें उसने बताई। हम फूड में ट्रेन में क्या खाने के लिए लेकर गए थे, हमने वहाँ क्या-क्या खाया, हर स्टेशन पे क्या-क्या चीज़ें मिल रही थी, उसने स्टेशन पे जो जो चीज़ें हुई वो सब ही कुछ बताया। बाहर खिड़की से जब वो देख रही थी उसे क्या-क्या चीज़ें दिखी, ड्राई लैंड दिखा फर्स्ट डे, वो भी उसने बताया। फिर बारी आई अगले दिन की। अगले दिन हमने पढ़ा चैप्टर नंबर सेवन में, यानी कि फ्रॉम द विंडो. उसमें हमने देखा कि जो ओमना है वो नेक्स्ट डे हो चुका था, सुबह हो चुकी थी और उसने खिड़की से देखना स्टार्ट करने लगी। खिड़की के पास बैठी, उसने काफ़ी सारी चीज़ें नोटिस करी कि कैसे कुछ क्रॉसिंग पर लोग जो हैं, इधर भी बहुत गाड़ियां हैं, उधर भी बहुत गाड़ियां हैं और सबने इंजन ऑन कर रखा है, which is a bad bad thing जो हमने नोटिस भी करी, जिसके कारण बहुत ज़्यादा नॉइस पॉल्यूशन और एयर पॉल्यूशन हो रहा है। फिर हमने आगे देखा कि उसे देखिए बहुत सारे ब्रिजेस, और ब्रिजेस पे जैसी ट्रेन गई तो आवाज़ बदल गई, दुड़ुक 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 दुड़ुक, आवाज़ ही बदल गई। उसने देखा तो देखा नीचे कोई ग्राउंड नहीं है, बहुत सारा पानी है और हमारी ट्रेन एक पतले से ब्रिज पे चल रही है। पहले उसे डर लगा बट फिर उसे मज़ा आने लगी देखते हुए कि कैसे ट्रेन जो है ब्रिज पे चल रही है। और उसने क्या देखा कि 2000 ब्रिज पड़े उसकी पूरी जर्नी में। फिर उसने एक और चीज़ नोटिस करी, जैसे ही उसकी ट्रेन एक अंधेरे इसके रास्ते से गुजरी, वो अंधेरा रास्ता कौन सा था? बिल्कुल सही, आप सभी ने मेरा चैप मेरे साथ ये चैप्टर्स को बहुत अच्छे से पढ़ा है, इसलिए आपसे आंसर्स बन रहे हैं। वो अंधेरा सा रास्ता था टनल का। टनल यानी जब हमें पहाड़ क्रॉस करने पड़ते हैं तो हम पहाड़ को ऊपर चढ़ाई करके तो क्रॉस नहीं कर सकते, तो हमने उसमें बीच में से रास्ता बनाया जिसे हमने टनल कहा। तो पहाड़ क्रॉस करने के लिए हमने टनल यानी गुफा जैसा एक रास्ता बनाया, तो वो टनल्स देखे। ये चीजें हमने पढ़ी चैप्टर नंबर सेवन में। उसके बाद हम आए चैप्टर नंबर एट में और फाइनली डेस्टिनेशन पहुंचे, यानी जहां पर ओमना जाने आई थी अम्मू अम्मा के घर, अपनी नानी के घर, वहां वो पहुंच गई है। पर पहले वो वल्ली अम्मा के घर गई, वहां पर से उसने थोड़ा देर रुकी, फिर वहां से एक बस पकड़ी, बस के बाद नदी किनारे उतरी, वहां से बोट में बैठी यानी कि फेरी में बैठी और अपनी नानी के घर फाइनली अब पहुंच गई है। तो long journey but interesting journey. All right students, तो आप भी अब नेक्स्ट जर्नी पे जाओ तो ये पूरी डायरी राइटिंग बिल्कुल ओमना की तरह लिख सकते हो, ठीक है। सो विद दिस आज की क्लास खत्म होती है। चैप्टर अभी खत्म नहीं हुआ है, कुछ क्वेश्चंस हैं जो हमें इस चैप्टर से रिलेटेड करने हैं, जो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे आपकी एक्सरसाइज। ऑल राइट स्टूडेंट्स, बाकी ना ही class 4th, इसके अलावा आपको Magnet Brains पे किंडरगार्टन से ट्वेल्थ तक हर क्लास पढ़ाई जाएगी, जो भी फ्री ऑफ कॉस्ट क्वालिटी के साथ। इतना ही नहीं, अगर आप स्टेट बोर्ड पढ़ना चाहते हैं तो वो भी आप Magnet Brains हिंदी पे पढ़ सकते हैं, जहाँ पे आप M P board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board सभी कुछ पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपको बुक्स भी मिल जाए, नोट्स भी मिल जाए, तो ई बुक्स, E-Notes भी अवेलेबल हैं, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे दी गई है। ऑल राइट स्टूडेंट्स, तो see you in the next class, जब हम करेंगे ढेर सारी एक्सरसाइज। पर तब तक के लिए स्टे ट्यून।